हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही चैनल shorthand Guruji पे। आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर उन लोगों के लिए जिनको अभी कुछ दिनों में स्किल देना है, कि इस वीडियो में जो भी बातें बताई गई हैं उसकी उपयोगिता वही समझ सकता है जिसको भी स्किल देना है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जरूर, बहुत ज़्यादा उपयोगी वीडियो है, कहीं ना कहीं आपको जरूर इसका लाभ मिलेगा। कि आप जिस किसी का भी स्किल लगा हुआ है जरूर इस समय आप लोग तैयारी कर रहे होंगे और लगातार चार डिक्टेशन पाँच डिक्टेशन आप हर रोज़ लगभग हर कोई लिख रहा होगा। लेकिन इस वीडियो में हम बताएंगे कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आप बाकी लोगों से थोड़ा सा हटके करें, जिससे आपकी तैयारी में आपको कॉन्फिडेंस आए। जब भी आप स्किल देने जाएं तो आपको लगे हाँ यार मैंने अपना बेस्ट किया हुआ है, और आपके अंदर अगर कॉन्फिडेंस रहेगा ना तो स्किल आप बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ डिक्टेशन ही डिक्टेशन लगातार किए जा रहे हैं तो फिर कॉन्फिडेंस की कहीं ना कहीं कमी रहेगी। तो देखिए, सबसे पहले तो आप लोग ये जानिए कि एसएससी को हटा दिया जाए तो ऐसा कहीं भी ऐसी कोई भी जगह नहीं है जहां पहले से ही ये पता हो जाए कि डिक्टेशन किस टाइप का आने वाला है, किस चीज़ पे आने वाला है और कैसा मैटर रहेगा, इजी रहेगा या फिर टफ रहेगा या फिर मॉडरेट रहेगा। प्रीवियस ईयर आप देख सकते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि जैसा प्रीवियस ईयर में था सेम वैसा ही आएगा। इसके लिए हमको क्या करना है, देखिए सबसे पहले तो आप सभी लोग जितने भी डिक्टेशन लिखते हैं, अगर कोई दस डिक्टेशन लिख रहा है, बारह डिक्टेशन लिख रहा है, तो आप डिक्टेशन की क्वांटिटी पे बहुत ज़्यादा मत जाइए, डिक्टेशन की क्वालिटी पे जाइए। क्वालिटी मीन्स जो डिक्टेशन आपने आज लिखा, मान लीजिए आपने एक डिक्टेशन लिखा है, तो क्या उस पे आए हुए सभी शब्दों की आउटलाइन आपकी क्लियर हो गई है? क्या किसी भी स्पीड में अगर वो शब्द आते हैं या फिर कैसे भी आते हैं आप इजीली उसको बना पाते हैं, अच्छी हैंडराइटिंग के साथ आप बना पा रहे हैं और बनाने के बाद उसको वापस ट्रांसक्राइब के टाइम पे पकड़ पा रहे हैं कि नहीं। अगर हर एक शब्दों के साथ ये चीज़ हो गई है, जितनी भी आपकी एक वचन बहुवचन संबंधी गलतियां हुई थी उस डिक्टेशन में, जितनी भी स्त्रीलिंग और पुल्लिंग संबंधी गलतियां हुई थी, व्याकरण संबंधी गलतियां हुई थी या फिर वर्तनी संबंधी गलतियां जो उस डिक्टेशन में हुई थी, क्या आपने उसको सुधारा है या फिर बिना सुधारे ही आप अगले डिक्टेशन पे चले गए हैं? आप खुद से ये क्वेश्चन पूछिए। आपको अगर आंसर मिलता है कि हाँ आपने वाकई में इन सारी चीज़ों पे ध्यान दिया है और सुधारने की कोशिश की है और जो चीज़ आप नहीं कर पा रहे थे उसको आपने अपने बड़ों से या फिर किसी टीचर से, किसी फ्रेंड से पूछ कर उसको सही किया है, तब आप दूसरे डिक्टेशन पे गए हैं। अगर इस तरीके से है तो आप सही राह पे चल रहे हैं। लेकिन अगर आप बस अपना टोटल डिक्टेशन लिखने के बाद गलतियां चेक कर लिए और फिर आपको लगा कि हाँ ठीक है, अब अगली बार से कम गलती करने की कोशिश करेंगे और आप नेक्स्ट डिक्टेशन पे चले गए, तो ये सही तरीका नहीं है आपकी तैयारी का। यहाँ पे आप थोड़ी सी गलती कर रहे हैं, ठीक है, तो इसको आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। कि स्किल का प्रेशर ऐसा होता है कि अगर टफ डिक्टेशन आएगा फिर तो वो टफ ही है, अगर बहुत ज़्यादा इजी आ गया ना फिर उसमें आप लोग गलतियाँ करेंगे और ज़्यादा। रीज़न कि आपके दिमाग को पता चल गया कि मैंने सारे शब्द तो बना लिए हैं, अब मुझसे गलती नहीं होगी, और वही आपकी गलती करवाता है, छोटे-छोटे मिस्टेक्स करवा देता है। इसलिए हर एक डिक्टेशन में आए हुए सभी शब्दों को अच्छे से तैयार करिए। आपको अलग से आउटलाइंस बनानी चाहिए, जिसको डिक्टेशन में जिन शब्दों को आप नहीं बना पाए या नहीं पकड़ पाए, एक आउटलाइन की नोटबुक बनाइए, सभी को नोट डाउन करिए, उनकी आउटलाइन की भरपूर अभ्यास करिए। दस बार, बीस बार, जितनी बार भी करना पड़े, आपके दिमाग को एकदम रट जाए कि हाँ इस शब्द की आउटलाइन यही है, चाहे वो कितना भी बड़ा शब्द क्यों ना हो। और दो तीन दिन बाद फिर उन सभी का अभ्यास करिए, फिर दो तीन दिन बाद फिर उन सभी का अभ्यास करिए। और आप इन सभी जो आउटलाइंस को अलग से बनाए हैं, आप एक जगह लिखेंगे जब ना, उसके बाद आप खुद की आवाज़ में डिक्टेट करिएगा इन सभी वर्ड्स को और उसके बाद प्ले करके लिख सकते हैं। ये होता है असली तरीका हर एक डिक्टेशन में आए हुए वर्ड्स पे कमांड करने का। ये तो हो गई डिक्टेशन वाली बात। अब हम बात करेंगे कि क्या हम एक्स्ट्रा करें। तो देखिए, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आप स्किल देने कहाँ जा रहे हैं, किस डिपार्टमेंट में आपका स्किल है, और जिस डिपार्टमेंट में भी आपका स्किल है, क्या उससे रिलेटेड सभी शब्द आपके क्लियर हैं, क्या सारे वर्ड्स जो उसमें आते हैं उनकी आउटलाइंस आप बना पाते हैं ईज़िली, आपकी कमांड है उन पर। अगर आपका उत्तर है नहीं तो कर लीजिए, अभी समय है, आप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए पुलिस विभाग में आपका स्किल है तो आप उससे रिलेटेड सभी शब्दों की आउटलाइंस बनाइए, चाहे वो छोटे हों बड़े हों। पुलिस संबंधी जितने विभाग होते हैं उनकी आउटलाइंस बनाइए। ये सारी चीज़ें आपको करना होगा, ठीक है। अगर आप बिजली विभाग का स्किल देने जा रहे हैं तो उससे रिलेटेड आपको आउटलाइंस बनानी होंगी। इसके अलावा आपको एक अपनी नोटबुक बनानी होगी, ठीक है, आउटलाइंस की, जिसमें आप हर एक टॉपिक वाइज आउटलाइन की प्रैक्टिस करेंगे। जित-, जितना आप अपने दिमाग को दौड़ाएंगे उतने वर्ड्स आपको मिलेंगे और उन सभी की प्रैक्टिस आप करेंगे। जैसे मान लीजिए आपने एक तरफ सारे महीनों के नाम लिख लिए हैं, सारे दिनों के नाम लिख लिए हैं और फिर सारे त्योहारों के नाम लिख लिए हैं, उनकी आउटलाइंस की आप भरपूर प्रैक्टिस कर लिए हैं, ठीक है। नेक्स्ट पेज में आप जितनी भी भारत की राजनीतिक पार्टियां हैं, चाहे वो वर्तमान हो या फिर पुरानी हो, उन सभी की आउटलाइंस की आप भरपूर प्रैक्टिस कर लिए हैं। उसके बाद जितने हमारे राजनेता हुए हैं भविष्य में, वर्तमान में, जितने महापुरुष हुए हैं, उन सभी के नामों की आउटलाइंस का आपने भरपूर अभ्यास किया हुआ है, तो ये बढ़िया है। भारत में जितने भी राज्य हैं सभी की आउटलाइंस आपकी तैयार होनी चाहिए। जितने भी महानगर हैं और जितने भी थोड़े फेमस नगर हैं, उन सभी की आउटलाइंस आपको पता होनी चाहिए। हर राज्य की जो राजधानियां हैं उनकी आउटलाइंस आपको पता होनी चाहिए। वहाँ के लगभग मुख्यमंत्रियों की भी आउटलाइंस पता होनी चाहिए, खासकर जो कि इस समय चर्चा में रह रहे हों। इसके साथ ही जो मुख्य देश हैं, जो अक्सर आप संपादकीय डिक्टेशन में भी सुन लेंगे, न्यूज़ में भी सुन लेते हैं, उन सभी देशों की आउटलाइन भी आपकी तैयार होनी चाहिए, जैसे श्रीलंका, पाकिस्तान, चीन, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, रूस, यूक्रेन, मतलब जो आजकल चर्चा में है और जो बहुत ज़्यादा फेमस हैं, इस टाइप के देशों की आउटलाइन भी आपकी तैयार होनी चाहिए। और उसके अलावा जिस विभाग में आप तैयारी करने जा रहे हैं उससे रिलेटेड सारे वर्ड्स आपके अच्छे से तैयार होने चाहिए। जैसे आप अगर लीगल डिक्टेशन यानी कि कोर्ट की तैयारी करते हैं, वहाँ पे स्किल देने जा रहे हैं, तो जितने भी शब्द, क्योंकि बहुत अच्छे अच्छे शब्द उसमें आते हैं, उन सभी की स्मार्ट आउटलाइंस आपकी होनी चाहिए। और पुलिस विभाग में है तो देखिए कि क्या-क्या शब्द आ सकते हैं, सारे प्रशासनिक नाम आप तैयार करके जाइए, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, एसपी, इस टाइप की जो आउटलाइंस होती हैं इसको बना के जाइए। उसके बाद आप ये देखिए कि किस टॉपिक पर डिक्टेशन आने की संभावना है, आपका दिमाग भी तो कुछ ना कुछ कहता होगा ना, तो उस हिसाब से आप सोचिए। जैसे भ्रष्टाचार पे तैयार कर लीजिए, आतंकवाद पे तैयार कर लीजिए, चोरी पे तैयार कर लीजिए, बलात्कार पे तैयार कर लीजिए, महंगाई पे तैयार कर लीजिए, रिश्वत पे तैयार कर लीजिए, मतलब जो भी चीज़ें आपके डिपार्टमेंट से रिलेटेड हैं सभी की आउटलाइंस आप तैयार कर लीजिए। क्योंकि आपको पता है स्किल देने जा रहे हैं, आपको कोई आइडिया नहीं है पहले से किस पे आ सकता है। तो कुछ जो महत्वपूर्ण जीवनियाँ होती हैं, ठीक है, उनमें आप जाके सर्च करिए कौन-कौन से वर्ड्स आ सकते हैं। जैसे आपने कोई जीवनी खोली है, मान लीजिए भगत सिंह जी की आपने जीवनी खोली है नेट पे या कहीं कोई बुक है आपके पास, तो उनसे रिलेटेड जो भी नाम हैं, जैसे भगत सिंह का नाम, उनके माता-पिता का नाम, उन्होंने कहाँ पढ़ाई की थी, उनका जन्म कहाँ हुआ था, इस टाइप से कुछ मेन मेन नाम जो कि आपको डिक्टेशन में दिक्कत करेंगे, उनके आउटलाइंस आप बना लीजिएगा। बाकी सारे सब तो कॉमन ही रहते हैं, वो आप इजीली बना पाएंगे अगर आपने अच्छे से अभ्यास किया है तो। लेकिन जो स्पेशल नाम होते हैं ना, ये थोड़ा सा दिक्कत करते हैं। और ऐसा भगत सिंह में ही नहीं, जो आपको लगे जैसे अंबेडकर जी हैं, भगत सिंह जी हैं, सुभाष चंद्र बोस हैं, गांधी जी हैं, तो इन सभी के साथ ऐसा ही करिए कि इनके वर्ड्स जो जीवनी में आते हैं, जो आपको दिक्कत करते हैं, वो आप बना लीजिए पहले से। उसके अलावा कुछ विशेष टॉपिक्स जैसे निबंध, पर्यावरण पे आ सकता है, प्रदूषण पे आ सकता है, शिक्षा पे आ सकता है, नगरीकरण पे आ सकता है, जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं या फिर जो आप आज तक पढ़ते आए हैं, जैसे विज्ञान, अभिशाप या चमत्कार। तो इसमें बहुत सारे वर्ड्स आते हैं जो आपको स्किल में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। इन सभी को आप तैयार कर लीजिए। जैसे यूपी ट्रिपल एस सी में एक बार आ गया था, सोशल मीडिया पर मैटर आ गया था, तो उसमें टिकटॉक, इंस्टाग्राम, इन सारी चीज़ों की आउटलाइंस आ गई थी और बहुत सारे लोग बना ही नहीं पाए थे। तो अगर आपकी ये सारी आउटलाइंस पहले से क्लियर होती, जैसे टिकटॉक, इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब, तो बाकी सारे वर्ड्स जो आए थे वो एकदम नॉर्मल थे। यही सारे वर्ड्स थे जो इंग्लिश भी आप कह सकते हैं या फिर आप ये कह सकते हैं कि फंसाने वाले शब्द थे। तो जो पहले से इन पे कमांड किया होगा वो बहुत अच्छा सा परफॉर्मेंस किया होगा। तो मेरा कहने का तात्पर्य बस ये है कि अगर आप कुछ अलग करके जाएंगे तो आपको भी लगेगा कि हाँ, आपने वाकई में तैयारी की है स्किल की, कुछ बढ़िया से एफर्ट डाला हुआ है, तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा रहेगा। और अगर स्किल इजी आता है या फिर स्किल टफ आता है या फिर मॉडरेट लेवल का ही आता है, तो तीनों ही कंडीशन में आपके माइंड में प्रेशर वहाँ पे होगा ही होगा। और तीनों ही केस में आप गलतियाँ करने की चांसेस आपकी बहुत ज़्यादा रहती हैं, ठीक है।
और वो तभी आप कम कर सकते हैं जब आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा हो और आप पहले से ही बहुत सारे डिक्टेशंस को एज अ मॉक डिक्टेशन आप दे चुके हों। हर एक डिक्टेशन को आप एनालाइज किए हों और आपको ये विश्वास हो कि हाँ, मेरी गलतियाँ लगातार पहले से कम हो रही हैं। क्योंकि आपको स्किल के दौरान ये भी देखना चाहिए कि आपने जब तैयारी शुरू की तब आपका एवरेज क्या था, कितनी गलतियाँ आपकी आ रही थी हर एक डिक्टेशन में, और आज जैसे जैसे समय बीत रहा है आपकी गलतियाँ क्या कम हो रही हैं या फिर बढ़ती जा रही हैं। देखिए, रिटन एग्ज़ाम की स्ट्रेटजी आपको बहुत सारी मिल जाएगी, लेकिन स्किल की स्ट्रेटजी जल्दी कोई बताता नहीं है। तो प्लीज़ अपने आप को आपको खुद ही परखना होगा, खुद ही जांचना होगा कि आप किस लेवल पे अभी हैं और कितनी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत आपको है। और इसी के साथ आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। जो लोग भी skill test देने जा रहे हैं, चाहे अभी एक हफ्ते बाद हो, दस दिन बाद हो या एक महीने बाद हो, बढ़िया सा परफॉर्मेंस करिएगा। जितना भी समय आपके पास बचा हुआ है सदुपयोग करिएगा। ये मत सोचिएगा कि बहुत कम समय है, जितना समय बचा है उसमें आप क्या कुछ कर सकते हैं बस ये देखिएगा, ठीक। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों से गुड बाय। अगर जो लोग भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। गुड बाय, जय हिंद।